तो दोस्तों हम बात करने वाले वन आव थे बेस्ट मिडल वेट सूपर बाइक जो के छैसो सीची के सेग्मेंट में आती है छैसो अड़तालिस सीची का इन लाइन फॉर सिलेंडर लिक्विट कॉल इंजन वन अफ़ वास्टेस्ट वन अफ़ शूंडिंग मशीन आने वाली है तो दोगलों अवाटिस्ट करेंस लेताल वाट्समेंटाब्स हमकिन दोग ज्टाइस सीची का जोगी देंटना के लगवस्ताब्स हमें अधर सब्सक्राद का राट्समेंट एंजन हम का अपक टूप लिए ओंट सन् का मुएब्स्तों करेंस इंजन के दोगां आन। और भक hello welcome to this video on the Honda CBR 650R in this video we will take a closer look at this beautiful machine and we will be discussing its design performance and feature so guys first of all go and check out the cinematics झाल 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 तो दोस्त हम बात कर रहे थे middle weight sports segment के बारे में तो हमारे पास आ चुकी है Honda CBR 650R जो के बहुती टाइम से इंतिजार था इस पल का ये बाइक आ चुकी है हमारे पास available है stock में है ultra mint condition में ये बाइक है सारी details देंगे price कितना होने वाला कितना finance होगा और इस बाइक में क्या क्या लगा है बट सबसे पहले बात करते हैं इसके engine के बारे में इसके weight के बारे में कितनी चली है कितना आप चला सकते हैं और इसकी जो maximum power है तो चलिए वीडियो है 648 CC का to be precise जिसमें मिल जाता है liquid cool technology के साथ अगर आप बाइक चला रहे हैं सिटी में राइट कर रहे है performance तो जबर्दस रही रही और बाइक आपकी गरम भी जादा नहीं होने वाली है क्योंकि यह है liquid cool technology अगर हम बात करें बीच पी के बारे में तो यह produce करती 87 बीच बीच है बहुत ही light है Honda है तो अपने आप में एक smoothness अलगी है इसकी 211 kilo इसका ground clearance भी अच्छे 132 mm है तो आप इसे कहीं भी कैसे भी चला सकते हैं city riding भी कर सकते है cruising भी कर सकते है and it's a very good bike for touring क्योंकि इसका जो posture अगर हम देखें तो इसका posture काफी upright है तो इस बाइक को आप totally enjoy कर सकते है it's a very good bike and it's a very good looking machine so दोस्तों अब बात करते हैं meter के बारे में इसका digital meter मिल जाता है जिसमें आपको मिलता है trip A&B आपकी clock मिल जाती है इसमें आप RPM enjoy कर सकते हैं और साथ के साथ दोस्तों इसमें मिल जाता है switchable traction control और अगर हम braking की बात करें तो braking system भी काफी अच्छा है क्योंकि में आगे मिल जाता है dual brakes और जो के है ABS technology के साथ tire size की हम बात करें front tire same as the other super bikes 120 mm का मिल जाता है और पीछे जो मिलता है 180 size का और पीछे भी आपको डिस ब्रेक मिल जाती है braking भी अच्छी है performance भी अच्छी है design बहुत जबरतस है so what not आपको और क्या चाहिए यह machine अपने आप में ए बहुत टाइम जे हम लोग भी search कर रहे थे क्योंकि इसकी बहुत inquiry आ रही जी के CBR 650R कोई है F तो कई बार आ चुकिए बट आर कभी नहीं आई थी आपको बताने वालों जल्दी से जाके पहले एक कमेंट करें प्यारसा कमेंट से मिलता है में motivation और motivation से ऐसी प्यारी प्यारी बीस्ट आती रहती है तो दोस्तों अगर हम देखें इसमें टैंक बैट भी लगए मोटोग्राफिक्स का और इजी क्रिप जो ट्रैक्शन पैट होते हैं वो भी लगए वे तो जो बेसिक एक्सेसरीज है वो सारी लगी वी है आवाज अपने आप में जबर्दस है इसकी क्योंकि इलाइन पोर से है और होंडा है होंडा की स्मूथ में इस तो आपको पता है इस लाइक अन्वीटिबल जैसे यह मैंने बोला एक नमलब वायर शॉट इतनी स्मूथ बहुत प्यारी मशीन है और जो इसकी कलर स्कीम है मैड बलाग इस लाइक चैरी ऑन दे टॉप तो यह मशीन इतनी सारी लोडिंग के साथ इतनी क्लीन इतनी लेस रिडिन रिडिन की जब बात हो रही है दोस्ता घार हम देखें टू भी प्रसाइज ही चलिए बारा हजार बात चैर्ट उनने स्रेजिस्टर इविए लिए जिरू डप इंशॉरेंस भाइक का है ब्राइन यूटा असे डला है बैटरी डली है सर्विस हुई है बस लेके जानी है पाट्रॉल रिक्यूल गराना है और और यू और वाट तो दोस्तों इस भाइक का प्राइज जो हमने तो जल से चलता है और लेके जाहिए अपने गर फिर मिलेंगे नेक्स वीडियों अटेवल दैन्स टेक्यर बाबाइज कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर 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 झाल झाल झाल